हेलो दोस्तों, अगेन आज हम बात करने वाले हैं Satia Industries Ltd से रिलेटेड, क्योंकि मेरे पास बैक टू बैक काफ़ी सारे मैसेजेस, काफ़ी सारे कमेंट आ रहे हैं कि Satia Industries Ltd में क्या करें, क्या करें, क्या एंट्री बनाई जाए, क्या एंट्री नहीं बनाई जाए। उससे रिलेटेड हम यहाँ पर क्या करने वाले हैं, बात करने वाले हैं। तो आज जो मैं लेवल्स बताऊंगा उसकी तरफ ध्यान दीजिएगा और याद रखिएगा बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन बिल्कुल भी नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी आपको करनी है। तो सबसे पहली बात, ठीक है, वीडियो में आगे बढ़ेंगे उससे पहले रिक्वेस्ट है कि I am Smallcap Investor channel को SUBSCRIBE कर लीजिए, बेल आइकन को हिट ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन करिए। बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन है नहीं, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करना और चीज़ों को सीखे। जो चीज़ों को सीखेंगे तो आपके क्वेश्चंस भी यहाँ पर सॉल्व होते हुए खुद ही नजर आएंगे। तो वीडियोस जाके देखिए। सबसे पहली बात तो वीडियोस में खुल के मैंने यहाँ पर बताया हुआ है कि एग्जैक्टली हम क्या कर सकते हैं, क्या नहीं कर सकते, but still for a recap हम यहाँ पर बातें करेंगे। ओके, वीडियो में आगे बढ़े, आपसे रिक्वेस्ट है कि सीखना है तो यहाँ पर double eight six zero five four zero five zero one, eight one six nine two six one zero three seven दोनों नंबरों को सेव कर लीजिए। Basics to advance technical research fundamental, ठीक है, सीखिए। यहाँ पर आपका सारे क्वेश्चंस के आंसर, जिसे कहते हैं ना ए टू जी क्वेश्चन के आंसर आपको मिलते हुए नजर आएंगे कि क्यों, क्या, कैसे, किस लिए, कब यहाँ पर लेना है, कर नहीं लेना है, बेचना है, नहीं बेचना है, ठीक है, कौन सा शेयर लेना है, किस शेयर में पोजीशन बनानी है, कहाँ बनानी है, रिस्क क्या है, रिवॉर्ड क्या है, रिस्क मैनेजमेंट क्या है, सब पता चलता हुआ नजर आएगा। बीस हजार रुपये कोर्स की फीस है, बट जैसे कि हमारे टेन के SUBSCRIBE हुए थे तो मैंने यहाँ पर एक ऑफर दिया था कि इकतीस तारीख तक टेन परसेंट का ऑफ दे रहा हूँ। एटीन थाउजेंड रुपीज़ का यहाँ पर कोर्स है और अगर एक बार कोर्स कंप्लीट हो जाता है, ठीक है ना, तो यहाँ पर चीज़ें आपको खुद ही ऑटोमेटिकली समझ में आ जाएगी। और एक तारीख से यही कोर्स की फीस बीस पच्चीस हज़ार रुपये होने वाली है, ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज़, ठीक है ना। अच्छा कोर्स है, करने के बाद रिग्रेट नहीं होगा, इस चीज़ की मैं गारंटी लेता हूँ। दूसरा, अगर पोर्टफोलियो किसी का बड़ा है, साथ में काम करना चाहता है, चार लाख, पाँच लाख, पचास लाख, एक करोड़ का, तो इन नंबरों पे कांटेक्ट करें, साथ में यहाँ पर काम करें, आपको चीज़ें ऑटोमेटिकली समझ में आएगी। तो हम यहाँ पर क्या बात करने वाले हैं, Satia Industries से रिलेटेड बातें करने वाले हैं। Satia Industries करती क्या है, ठीक है, बार बार रिपीट किया है, आप लोगों को ही पता है क्योंकि आप इन्वेस्टर हो, पर्टिकुलर स्टॉक में या लेना चाहते हो तो आप भी कुछ ना कुछ रिसर्च करते होगे, I am damn sure. तो ये one of the biggest and completely integrated wood agro based paper manufacturer, तो पेपर मैन्युफैक्चरिंग ये कंपनी है, ठीक है, जो कि डिफरेंट टाइप ऑफ यहाँ पर पेपर्स बनाती है, जो कि यहाँ पर printing of books, direction, envelopes, diaries, calendars, computer stationery, copy etcetera यहाँ पर बनाते हुए नजर आती है। इनके प्रोडक्ट्स में आप जाओगे तो मैंने आपको लास्ट टाइम भी दिखाया था, अगेन आपको दिखा देता हूँ कि यहाँ पर इनके पेपर से रिलेटेड प्रोडक्ट्स है, जो ए फोर साइज शीट्स आती हुई दिखाई देती है, ठीक है, वो ये कंपनी बनाती हुई दिखाई देती है।
ठीक है, डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स ऑफ यहाँ पर सरफेस साइज पेपर, ठीक है, जो प्रिंटिंग के लिए होते हैं, जो बुक्स के लिए होते हैं, एज वेल एज यहाँ पर आप जाओगे और इनकी वेबसाइट पे तो आपको पता चलेगा कि कप एंड कटलरी जो होती है, जो कि आजकल काफ़ी यूज़ में आती है और फंक्शंस में यूज़ होती है, वो भी ये पर्टिकुलर कंपनी बनाती हुई नजर आती है। यहाँ पर इसका चार्ट पैटर्न देखिए, ठीक है, तो यहाँ पर आपको समझ में आएगा कि ये जो शेयर है दो हज़ार पंद्रह रुपये में एक रुपये में था, अभी लगभग एक सौ सोलह रुपये पे चल रहा है। जिसने भी लिया होगा लगभग छः आठ साल हो गए, आठ साल में लगभग डेढ़ सौ गुना पैसे यहाँ पर बनते हुए नजर आते हुए दिखाई दिया है। इसमें कोई दोहराई वाली बात नहीं है। ऐसे शेयरों को आप रखोगे लॉन्ग टर्म में तो पैसे बनते हुए नजर आते हैं, बट हर चीज को यहाँ पर देखा जाता है, यही नहीं कि शेयर भाग रहा है तो लिया जाए। तो बीच में भी देख देखोगे तो काफी बार यहाँ पर गिरावट आती हुई दिखाई दी है, ठीक है, बट बाउंस बैक हो जाता है। शेयर की बात करें तो चौदह सौ तिरानवे करोड़ रुपए की कंपनी है और यहाँ पर आप देखोगे स्मॉल कैप है, तो I am, हमारे एक चैनल का नाम भी I am smallcap investor है, तो मतलब क्या है, छोटी कंपनी से रिलेटेड ही हम बात करते हैं। छः का पी इंडस्ट्री का है और इसका, इसका भी पी छः का ही है, तो ना तो ज़्यादा है ना कम है, ठीक है। एज वेल एज हम यहाँ बात करें पी के बेस पे काम नहीं करते। आर ओ सी आर ओ ई काफ़ी ठीक ठाक नजर आता है, पचास परसेंट का डेट भी है और थ्री सिक्सटी टू रुपीज़ का इंट्रेंसिक वैल्यू है, तो मतलब यहाँ से यहाँ पर तो डबल से ज़्यादा यहाँ पर रिटर्न होते हुए आपके दिखाई दे रही है। फेस वैल्यू एक की यहाँ पर नजर आती है और इस चीज़ को याद रखिए, ठीक है ना। आ, मेरे तो यहाँ पर पैसे नहीं बने, ठीक है, मैं यहाँ पर निकल भी चुका हूँ, ठीक है, मैंने लॉस में एग्जिट किया था बट रिकवर भी हो गया और मेरे बाइंग प्राइस से यहाँ पर ऊपर भी जा चुका है ये शेयर, ठीक है, बट मुझे रिग्रेट बिल्कुल नहीं है क्योंकि मैंने कहीं ना कहीं दूसरी जगह इन्वेस्ट करके इससे भी अच्छे रिटर्न कहीं ना कहीं कमाए हैं, तो मुझे इस चीज़ का बिल्कुल भी मलाल नहीं है। इस चीज़ को याद रखिएगा, कहीं ना कहीं जब चीज़ें नहीं चलती, मेरे अकॉर्डिंग नहीं होती, तो मैं वहाँ पर स्क्रिप्ट को चेंज कर देता हूँ। दूसरी बात, अगर हम यहाँ पर बात करें मैक्सिमम चार्ट पैटर्न, तो यहाँ पर हम देख ही चुके हैं और ये कुछ इंडस्ट्री ऐसी है कि कहीं ना कहीं रोटेशनल बेसिस पे चलती है, ठीक है, जब चल रही है चल रही है, जब गिर रही है गिर रही है, तो उस चीज़ को भी हमें यहाँ पर ध्यान में देना है, ठीक है। तो यहाँ पर हम बात करें सेल्स की, तो सेल्स कंपनी की काफ़ी बेहतरीन है, ठीक है, अच्छे खासे यहाँ पर सेल्स होती हुई नजर आ रही है। बट जैसे कि मैंने लास्ट वीडियो में भी समझाया था कि यहाँ पर इनकी जो सेल्स है पिछले आ, बात करें मार्च के बाद से लगातार घटती हुई नजर आ रही है, जो कि एक बिल्कुल भी पॉजिटिव फैक्टर नहीं है, ठीक है। इसके अलावा इनका जो नेट प्रॉफिट है वो भी घटता हुआ नजर आ रहा है, इनका जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट है वो भी घटता हुआ नजर आ रहा है, मार्जिन भी आप देखोगे तो कहीं ना कहीं घटते हुए नजर आ रहे हैं, जो कि पॉजिटिव फैक्टर नहीं है। और जब चीज़ें यहाँ पर घटती हुई नजर आ रही है, सेल्स एक आध क्वार्टर चल सकता है, बट लगातार घटती पाँच सौ इक्कीस से चार सौ इक्यासी हुई, फिर यहाँ पर तीन सौ तिहत्तर, लगभग सौ करोड़ से कम की यहाँ पर सेल्स हो रही है, तो कहीं ना कहीं जब अगर अगली बार फिर और कम या इसके आसपास भी रही तो भी हाँ फायदा होता हुआ नजर आएगा, मुझे नहीं लगता। तो इसलिए यहाँ पर थोड़ा सा आगे के बारे में भी सोचना बहुत जरूरी है। ईयरली बेसिस पे बात करें, ईयरली बेसिस पे देख सकते हो कंपनी का परफॉर्मेंस बेहतरीन है, इसलिए मैंने कहा है कि लॉन्ग टर्म के विजन से शेयर ये अच्छा नजर आता है।
और नेट प्रॉफिट की बात करें तो वो भी यहाँ पर काफ़ी बेहतरीन यहाँ पर नजर आता है। रिजर्व्स बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं, साथ में बोरिंग भी थोड़ी बहुत है। 110 करोड़ रुपए वर्किंग प्रोग्रेस में लगा रखे हैं, जिसका फायदा आगे यहाँ पर होता हुआ नजर आएगा। कैश की बात करें तो कैश है कंपनी के पास और यहाँ पर पॉजिटिव कैश फ्लो भी नजर आता है। प्रमोटर्स के पास एज इट इज शेयर बने हुए हैं, कहीं ना कहीं जून और सितंबर में यहाँ पर प्रमोटर्स ने बाइंग करी है, जो कि एक पॉजिटिव फैक्टर नजर आता है। एफ आईज की बात करें, एफ आईज ने भी यहाँ पर हिस्सेदारी बढ़ाई और पब्लिक से शेयर गए हैं, बट पब्लिक में भी देखोगे तो कुछ लोगों ने जहाँ पर 11% की थी वहाँ पर 2% की हिस्सेदारी रही है, तो इन्होंने अच्छे खासे शेयर बेचे हैं, तो इस चीज़ को भी हमें ध्यान में रखना है। <coughs> और एक चीज़ यहाँ पर देखिए कि दिसंबर में ही जो इनके डायरेक्टर है एक सौ बाईस रुपए के भाव पे पचास हजार शेयर बेचे, सितंबर में फिर एक सौ, एक सौ बत्तीस के भाव पे पचास हजार, तो कहीं ना कहीं यहाँ पर आ, ये बेचते हुए नजर आ रहे हैं। बट इससे पहले आप देखोगे तो ये खरीदते भी नजर आ रहे थे। यहाँ पर बल्क डील होती रहती है, बाइंग सेलिंग चलती रहती है, वो भी आप यहाँ पर देख सकते हो कि एक सौ वन फोर्टी तेरह दिसंबर को ही, मतलब पाँच दिन पहले ही, ठीक है ना, क्यूई सिक्योरिटीज और इन्होंने लगभग पाँच लाख शेयर इन्होंने बेचे, बीस लाख शेयर इन्होंने बेचे, सोलह लाख यहाँ पर शेयर की इन्होंने बेचे, पर साथ में इन्होंने खरीदे भी है, ठीक है ना। यहाँ पर अगर 21 लाख शेयर खरीदे हैं तो 20 लाख बेचे भी है, ठीक है, तो 1 लाख के आसपास शेयर रखे हैं। इसके अलावा क्यूई की बात करें तो इन्होंने इतने सारे शेयर बेचे हैं क्योंकि ऑलरेडी इनके पास शेयर होंगे। और ग्रेविटन की बात करें 16 लाख शेयर इन्होंने यहाँ पर बेचते, इनका तो ट्रेडिंग चलती रहती है, बहुत ट्रेडिंग करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हम इसे छोड़ देते हैं। तो ओवरऑल हम यहाँ पर देखें तो क्या नजर आता है, यहाँ पर नजर आता है कि बाइंग सेलिंग चल रही है, प्रमोटर्स की होल्डिंग है, बट कुछ लोग यहाँ पर बेचते हुए भी साथ साथ नजर आ रहे हैं। फंडामेंटल थोड़े से वीक नजर आते हैं और शायद देखिए क्या होता है बुल मार्केट और दूसरी मार्केट में, जब बुल मार्केट होती है तो सब चीज़ रिकवर होती हुई नजर आती है, गिरा था रिकवर हो गया, ठीक है, अच्छी बात है। क्यों? क्योंकि अभी क्या है, बुल मार्केट है, सब चीज़ ऊपर जा रही है, तो इस वजह से। और यहीं पर ही अगर मार्केट का रुख थोड़ा सा चेंज हो जाता है या हो, होता है, अगर 2021 की चल रही होती या 22 में चल रहा होता तो ये शेयर अभी तक यहाँ की तरह, यहाँ की जगह और नीचे आता हुआ दिखाई देता है, शायद ये यहाँ पर 88 रुपीस पे ट्रेड कर रहा होता इंस्टेड ऑफ 150 के आसपास। तो ये भी हमें समझना होगा। तो क्या होता है बुल मार्केट में गधे और घोड़े दोनों यहाँ पर साथ में दौड़ते हुए नजर आते हैं, बट याद रखिए, ठीक है, मैं हमेशा घोड़ों पे दाव लगाना पसंद करता हूँ इंस्टेड ऑफ गधे, ठीक है ना, क्योंकि अगर अच्छा नजर आता है नो डाउट कोई परेशानी नहीं है, बट स्टिल मेरे लिए अभी फंडामेंटल ठीक नहीं नजर आते। एक दो क्वार्टर और जहाँ पर इतनी ज़्यादा बड़ी बड़ी सेल्स है और यहाँ पर क्या ये 500 करोड़ की सेल्स कर पाएगा, अगर कर पाएगा उस टाइम में we can think about it, but मैं यहाँ पर अभी इस पर्टिकुलर शेयर के बारे में नहीं सोच रहा हूँ, मेरे पास इससे भी बढ़िया बढ़िया स्क्रिप्ट ऑलरेडी है, ठीक है, तो मैं वहाँ की तरफ देखता हुआ नजर आऊंगा। सबसे पहली बात तो ये है, कोई ऑब्सेशन नहीं है, ठीक है, कि मुझे इसी पर्टिकुलर शेयर में इन्वेस्ट करना है। दूसरी बात, हम यहाँ पर चार्ट से रिलेटेड बातें करेंगे, उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट करूंगा चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट, ऑल की नोटिफिकेशन को ऑन करिएगा। बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन है नहीं, ओके, और इन नंबरों पे नोट करके double eight six zero five four zero five zero one, eight one six nine two six one zero three seven, basics to advance यहाँ पर कोर्स साथ में काम करना है तो इन्हीं नंबरों पे घंटी कर सकते हैं, ओके, कॉल कर सकते हैं, कोई भी यहाँ पर चार्ज नहीं है कॉल करने का, मैसेज करने का, बात आप खुल के कर सकते हैं। साटिया की बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ऊपर गया, ब्रेकआउट देता हुआ नजर आया फेक, और यहाँ पर एक नेगेटिव कैंडल बनती हुई नजर आ रही है रेजिस्टेंस के पास, ठीक है। तो क्या है, क्या नेगेटिव चार्ट है? बिल्कुल भी नहीं, पॉजिटिव चार्ट नजर आता है, बट स्टिल थोड़ी बहुत गिरावट हो सकती है, कितनी, 140 तक आ सकता है। अगर ये 140 के नीचे आता है तो दोबारा उस लेवल पे आ सकता है, मार्केट में गिरावट होती है तो दोबारा यहाँ पर इस लेवल पे आ सकता है, बट स्टिल अगर इसे एक तेजी के लिए, ठीक है ना, इसके ऊपर टिकना बहुत जरूरी है। अगर ये एक सौ बावन, एक सौ तिरपन पे टिकता है तो इसके लिए एक रेजिस्टेंस है 164 का, ठीक है। तो यहाँ पर आप जब एक सौ बावन के ऊपर ट्रेड करना शुरू करें, एक छोटा सा स्टॉप लॉस लगाइएगा, 3-4 रुपए का रिस्क लीजिएगा, ठीक है। उस टाइम यहाँ पर ट्रेड करके यहाँ पर देखिएगा, फिर ये एक सौ चौंसठ रुपये और एक सौ चौंसठ को निकालता है तो ये शेयर, जैसे कि मैंने यहाँ पर बात करी है कि इसकी इंट्रेंसिक वैल्यू तीन सौ तिरसठ बासठ रुपये है, ठीक है ना, तो तीन सौ बासठ तक भी ये जा सकता है। बिल्कुल पॉजिटिव चार्ट है, किसी तरीके की कोई प्रॉब्लम मुझे नजर नहीं आती, पर शॉर्ट टर्म में थोड़ा बहुत ये गिर सकता है। और याद रखिए एक बार और गिरता है और फिर उसके बाद जिस दिन निकालेगा तो याद रखिए ये शेयर यहाँ से निकलेगा और आपको तीन सौ रुपये का लेवल शायद कुछ ही दिनों में यहाँ पर या एक आध महीने के अंदर अंदर फिर उसके बाद दिखाता हुआ नजर आएगा, ठीक है। गिर जाता है फिर भागेगा तो और मजे आएंगे इस पर्टिकुलर शेयर में, क्यों? क्योंकि ये अपनी पूरी की पूरी जर्नी यहाँ पर तय कर चुका होगा। बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है ना, अपने हिसाब से यहाँ पर देखना। होप आपके सारे क्वेश्चन के आंसर मिल गए होंगे कि आपको खरीदना है क्या बेचना है, ठीक है। मैंने अपने लेवल बता दिए है कि यहाँ नेगेटिव कैंडल है, पहली बात। दूसरी बात, इसके ऊपर जब तक इस लाइन के ऊपर नहीं टिकेगा, एक सौ बावन के ऊपर नहीं टिकेगा, एंट्री बनती ही नहीं है, ठीक है। यहाँ पर टिकेगा तो यहाँ पर लीजिएगा तीन रुपए का स्टॉप लॉस, फिर भी लगाना है, रिस्क को यहाँ पर मैनेज करना है, क्योंकि अगर रिवर्स हो जाता है तो नीचे गिरती हुई नजर आएगी, ठीक है। और दोबारा अगर जाता है फिर दोबारा खरीद लेना, क्या फर्क पड़ता है, ब्रोकरेज ही तो जाएगा ज़्यादा से ज़्यादा, ठीक है। और जब पैसे बनेंगे तो आपके पैसे बनते हुए नजर आएंगे, तो आप दोनों तरफ से विन विन सिचुएशन में खेल सकते हो इस स्टॉक्स के साथ। और लेवल को हमेशा ध्यान दीजिए, मैं वीडियो में हमेशा आपको लेवल बताता हूँ, आपको रिस्क भी बताता हूँ कितना रिस्क है, इतना ही रिस्क लेना चाहिए, इससे ज़्यादा नहीं लेना चाहिए। पोजीशन काट के दूसरी जगह इन्वेस्ट करके उस रिस्क को भी कवर कर सकते हो, उस लॉस को भी कवर कर सकते हो, बट कवर के पीछे कभी मत भागिएगा, पैसे बनाने के पीछे भागिएगा। जो भी यहाँ पर पैसे केवल रिकवरी के पीछे भागता है उनके पैसे कभी नहीं बनते, इस चीज़ को याद रखिएगा। लेवल्स को निकल जाने दीजिए, ब्रेकआउट हो जाने दीजिए अच्छा खासा, फिर यहाँ पर देखिएगा पॉजिटिव चार्ट है बट नेगेटिव कैंडल है, तो दोनों सेंटीमेंट मेरे यहाँ पर बने हुए हैं, ओवरबॉट जोन में भी चल रहा है, तो वो सब चीज़ हमें यहाँ पर देखना है। तो बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन है नहीं, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करना है, चीज़ों को सीखना है, वो सीखने के लिए कोर्स आपके लिए है, वीडियोज़ आपके लिए है, लाइक करें, कमेंट करें, और स्टिल अभी भी कोई प्रॉब्लम है तो आप मुझे मैसेज कर सकते हो, ओके, यहाँ पर कमेंट कर सकते हो ताकि मैं आपका जवाब दे दूँ। So thank you so much, God bless.